Hello everyone, welcome. Now we will study the subject radiation physics of DRT part first. Radiation physics में अपना टॉपिक चल रहा था Electromagnetic Induction. That means कि किस तरीके से हम मैग्नेटिक फ्लक्स को चेंज करके इंड्यूस्ड करंट उत्पन्न करते हैं, ठीक है। इसी के बेसिस पे, इसी पूरी प्रोसेस को हम Electromagnetic Induction बोलते हैं। और इसी प्रोसेस पे कौन-कौन से डिवाइसेस, कौन-कौन से कंपोनेंट्स या फिर कौन-कौन सी थ्योरीज दी गई, लॉ दिए गए, उन सब के बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो जैसा कि लास्ट लेक्चर में हमने दो लॉ के बारे में बात की थी। सबसे पहले एक था आपका फराडे का लॉ और दूसरा था आपका लेंज का लॉ। फराडे का लॉ आपको क्या बताता है? फराडे का लॉ और एक्सपेरिमेंट दोनों एक ही चीज़ बताते हैं कि जब आप किसी भी कोयल में अगर उसका मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज करते हो तो उसमें इंड्यूस्ड ईएमएफ उत्पन्न होता है और उसी इंड्यूस्ड ईएमएफ के कारण इंड्यूस्ड करंट उत्पन्न होता है। ये नियम था आपका फराडे का। अब अगर अपन बात करते हैं लेंज के नियम की, तो लेंज का नियम आपको डायरेक्शन के बारे में बताता है। डायरेक्शन क्या बताता है कि जो इंड्यूस्ड ईएमएफ उत्पन्न हो रहा है वो ओपोज करता है उस मैग्नेटिक फ्लक्स का, जिस मैग्नेटिक फ्लक्स के कारण वो खुद उत्पन्न हुआ है। ये दो नियम पढ़े थे। और इसके बाद में हमने बात की थी सेल्फ इंडक्शन और mutual induction. Self that means खुद से होता है जो, और म्यूचुअल जिसमें आपको किसी दूसरे की आवश्यकता होती है। अगर अपन सेल्फ इंडक्शन की बात करें दैट मीन्स कोई भी एक कोयल जिसमें क्या हो रहा है, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा है और उसी में क्या हो रहा है, आपका इंड्यूस्ड करंट उत्पन्न हो रहा है, तो वो आपका इंडक्शन कौन सा कहलाता है, सेल्फ इंडक्शन कहलाता है। अब अगर अपन बात करें म्यूचुअल इंडक्शन की, म्यूचुअल इंडक्शन दैट मीन्स वहाँ पे आपके पास में दो कोयल्स होंगी, ठीक है। एक कोयल में अगर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है तो दोनों कोयल अगर आपके पास पास रखी हुई हैं तो दूसरी कोयल में भी क्या होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा, और मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होने के कारण वहाँ पे करंट उत्पन्न होगा और वो करंट इंड्यूस्ड करंट होगा। दैट मीन्स तो ये जो Electromagnetic Induction है ये कौन सा इंडक्शन कहलाता है, म्यूचुअल इंडक्शन कहलाता है। तो म्यूचुअल इंडक्शन और सेल्फ इंडक्शन की हमने बात की थी। हमने एक और चीज़ डिस्कस की थी म्यूचुअल इंडक्शन में कि ये जो म्यूचुअल इंडक्शन है ये आपको आगे ट्रांसफार्मर के प्रिंसिपल में काम आएगा। दैट मीन्स जो ट्रांसफार्मर का सिद्धांत है वो म्यूचुअल इंडक्शन ही होता है। अब अपन बात करते हैं फ्लेमिंग्स के राइट हैंड रूल की। फ्लेमिंग्स का राइट हैंड रूल आपको क्या बताता है, करंट की डायरेक्शन बताता है। दैट मीन्स तीन चीज़ें आपके पास में, थंब, फोर फिंगर और मिडल फिंगर। अगर थंब मोशन को शो कर रहा है और फोर फिंगर अगर मैग्नेटिक फील्ड को शो कर रही है तो मिडल फिंगर क्या करेगी, करंट की डायरेक्शन को शो करेगी। अब इसी फ्लेमिंग के राइट हैंड रूल के बेस पे एक डिवाइस आती है अपने पास जिसका नाम है एसी जनरेटर और अल्टरनेटर, जिसके बारे में आप लोगों ने ट्वेल्थ के अंदर फिजिक्स में अच्छे से पढ़ा है।
फर्स्ट ऑफ ऑल अपन बात करते हैं यहाँ पे एसी से क्या मतलब है, अल्टरनेटिंग करंट। अब जैसा कि करंट दो प्रकार के होते हैं, आपका एक होता है डायरेक्ट करंट और एक होता है अल्टरनेटिंग करंट। अगर इनका डिफरेंस अगर अपन एक लाइन में यहाँ पे देखें तो जो अल्टरनेटिंग करंट होता है, अल्टरनेशन का मतलब चेंज होना, यहाँ पे इसकी डायरेक्शन चेंज होती है और जो आपका डायरेक्ट करंट होता है उसकी डायरेक्शन चेंज नहीं होती। और बाकी की जो इसकी डेफिनेशंस हैं या फिर जो भी इन दोनों के बीच में डिफरेंसेस है वो हम एक अलग से टॉपिक में डिस्कस करेंगे। That means difference between the alternating current and direct current discuss करेंगे अपन। अब अपन बात करते हैं जनरेटर की। जनरेटर that means जो कि अल्टरनेटिंग करंट को जनरेट करता है, प्रोड्यूस करता है। That means ऐसी डिवाइस जो कि अल्टरनेटिंग करंट का प्रोडक्शन करती है, ठीक है, या फिर जनरेट करती है, वो डिवाइस क्या कहलाती है, आपकी एसी जनरेटर कहलाती है। और अल्टरनेटर, अब अल्टरनेटर क्यों बोला हमने इसको, that means जो छोटे जो आपके एसी जनरेटर होते हैं, ठीक है, जो कि कम करंट प्रोडक्शन के लिए काम में लिए जाते हैं, उन्हें अल्टरनेटर कहा जाता है, ठीक है। The alternator is the simple form of the electric generator. That means जो आपका इलेक्ट्रिकल जनरेटर है, जो कि एसी जनरेटर, इसका जो सिंपल फॉर्म होता है उसे अल्टरनेटर कहा जाता है। It works on the principle of electromagnetic induction, ठीक है। ये किसके प्रिंसिपल पे वर्क करता है, Electromagnetic induction. अब Electromagnetic Induction में अपन ने क्या पढ़ा था, Electromagnetic Induction में फराडे का एक्सपेरिमेंट था, फराडे का लॉ था, और फराडे का एक्सपेरिमेंट और फराडे का लॉ आपको क्या बताता है कि जब किसी भी कोयल में आप मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज करते हो तो वहाँ पे करंट का प्रोडक्शन होता है। That means वहाँ पे अपन ने करंट प्रोड्यूस किया था जिसका नाम क्या था, इंड्यूस्ड करंट था। उसी प्रिंसिपल को काम में लेते हुए हम एक ऐसे डिवाइस बनाएंगे जिससे हम अल्टरनेटिंग करंट को उत्पन्न कर सकें, ठीक है। अब अपन बात करते हैं सबसे पहले इस अल्टरनेटिंग जनरेटर के कंस्ट्रक्शन की, कि that means इसमें कौन-कौन से कंपोनेंट्स होंगे, ठीक है। तो अगर कंपोनेंट्स की बात की जाए तो it consist of a four main parts. इसमें मेनली चार पार्ट होते हैं, ठीक है। वैसे छोटे-छोटे पार्ट बहुत मिलेंगे बट मेन जो पार्ट है वो चार है। इसमें अपने चार मेन पार्ट में कौन-कौन से आते हैं, नेमली आर्मेचर, पहला पार्ट है आपका आर्मेचर, दूसरा मैग्नेट, तीसरा स्लिप रिंग एंड चौथा ब्रशेज। अब अपन बात करते हैं कि इन चारों पार्ट्स, ये that means चारों पार्ट है किस किस के बने होते हैं, कैसे होते हैं और इनका काम क्या होता है। सबसे पहले अपन बात करते हैं यहाँ पे, it is designed in a such a way so that a conductor cut the magnetic lines of force continuously. That means कि जो आपका जनरेटर बनाया जाता है इसका कंस्ट्रक्शन हम इस तरीके से करते हैं कि जो कंडक्टर इसमें रखा होता है वो मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स को लगातार कंटिन्यूअस, that means लगातार क्या करता रहता है, काटता रहता है। अब ऑब्वियस सी बात है मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस को काटने का that means कि जो मैग्नेटिक फील्ड ऑफ लाइंस है वो उनके बीच में रखा हुआ होगा, ठीक है। कंडक्टर हमेशा मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स के बीच में रखा हुआ होगा। अब मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स कहाँ से आती है उसके बारे में डिस्कस करते हैं अपन। A permanent magnet produces a parallel magnetic field.
Between pole pieces north and south in the case of low power dynamos. Dynamos जमा that means यहाँ पे जनरेटर के लिए ये वर्ड यूज़ किया गया है। That means अगर अपने को लो पावर वोल्टेज काम में लेनी है या फिर that means अपने को लो पावर का करंट यहाँ पे प्रोड्यूस करना है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं कि परमानेंट मैग्नेट्स काम में लेते हैं। दो परमानेंट मैग्नेट के अपन रख देते हैं, तो उनके जो नॉर्थ और साउथ पोल होंगे उनके बीच में से एक पैरेलल मैग्नेटिक फील्ड गुजरेगा और उस पैरेलल मैग्नेटिक फील्ड में अपन क्या करेंगे, अपने कंडक्टर को रख देंगे। ये कौन सी कंडीशन है? जब अपने को लो पावर डायनामोज काम में लेने होते हैं। अगर जब अपने को हाई पावर, that means ऐसे जनरेटर जो अपने को ज़्यादा करंट प्रोड्यूस करके दे, अगर वैसे आपको काम में लेने तो वहाँ पे कंपोनेंट्स में हम परमानेंट मैग्नेट नहीं रखेंगे, वहाँ पे हम रखेंगे electromagnet. Electromagnet is used in the case of high power dynamos. High power dynamos के अंदर इलेक्ट्रोमैग्नेट, इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या होती है? That means electricity से हम वहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करेंगे। ऑब्वियसली बात है, अपने को यहाँ पे पैरेलल मैग्नेटिक फील्ड चाहिए तो हम यहाँ पे डायरेक्ट करंट से मैग्नेटिक फील्ड को जनरेट करेंगे, because जो अल्टरनेटिंग करंट है वो क्या करता है, डायरेक्शन चेंज करता है। जैसे डायरेक्शन चेंज होगी आपकी मैग्नेटिक फील्ड की बार बार में डायरेक्शन चेंज होगी। बट यहाँ पे अपने को पैरेलल मैग्नेटिक फील्ड चाहिए तो इसके लिए हम इलेक्ट्रोमैग्नेट काम में लेते हैं। That means electricity के द्वारा मैग्नेटिक फील्ड को जनरेट करते हैं वहाँ पे, ठीक है। तो इसके लिए हम छोटी DC that means low voltage का डीसी काम में लेते हैं, जिससे हम इलेक्ट्रोमैग्नेट से इलेक्ट्रिक फील्ड को जनरेट कर सकें। The armature, अब अपन बात करते हैं आर्मेचर की। जैसा कि आगे अभी आप डायग्राम में देखोगे यहाँ पे कि आर्मेचर क्या है। The armature P Q R T, P Q R T हमने यहाँ पे इसलिए लिखा है क्योंकि डायग्राम में हमने इसको पी क्यू आर टी से दर्शाया है। अभी अपन डायग्राम में देखेंगे। अब होता है क्या इसमें, consist of a large number of loops और coils of insulated wire wound on a soft iron core. That means armature में क्या होता है कि एक सॉफ्ट आयरन कोर होती है, उसके ऊपर वायर की वाउंडिंग की जाती है। That means wire के लूप्स बनाए जाते हैं। That means एक कोयल की स्ट्रक्चर दी जाती है इसको, ठीक है। एक कोयल होती है जिसमें ऊपर इंसुलेटेड वायर वाउंड होते हैं और वो किस पे होते हैं, सॉफ्ट आयरन कोर पे होते हैं, ठीक है। The armature rotates between the poles. Armature that means जो एक कंडक्टर है, जो एक कोयल है, ये क्या करती है, अपने मैग्नेट जो पोल, मैग्नेटिक पोल्स हैं नॉर्थ और साउथ, इनके बीच में रखी जाती है और इन्हीं के बीच में वो रोटेट करती है। The armature rotates between the poles of a strong magnet, strong magnet के पोल्स के बीच में रोटेट करती है। And this cut the magnetic lines of force from north pole to south pole. और ये क्या करता है कि मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स को कंटिन्यूअसली कट करता रहता है। अब अपन डायग्राम देख लेते हैं ताकि आपको ये समझ में आ जाए कि हमने आर्मेचर को पी क्यू आर टी क्यों कहा है यहाँ पे और इसकी कंस्ट्रक्शन कैसे होती है। अभी तक अपन इमेजिन कर रहे थे, अब अपन डायग्राम से देखते हैं। तो जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हो, दो मैग्नेट्स यहाँ पे रखी हुई हैं।
ठीक है, दो मैग्नेट्स के पोल यहाँ पे रखे हुए, एक का नॉर्थ पोल और दूसरे का south pole. That means obvious बात है मैग्नेट के यहाँ पे मैग्नेट में सिंगल पोल एग्जिस्ट नहीं करता है, अपन ये बात आपकी मान के चलते हैं। बट यहाँ पे क्या किया इन्होंने, एक तरफ नॉर्थ पोल रख दिया और दूसरी तरफ साउथ पोल रख दिया। That means जहाँ पे मैग्नेट का नॉर्थ पोल है वहाँ पे साउथ पोल भी होगा, बट वो अपोजिट डायरेक्शन में होगा, वो दूर होगा। इसी तरीके से जहाँ पे साउथ पोल है वहाँ पे भी क्या होगा, नॉर्थ पोल तो होगा बट वो अपोजिट साइड होगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे नॉर्थ से साउथ मैग्नेटिक फील्ड लाइंस लगातार जाती रहेंगी और वो कैसी होंगी, पैरेलल होंगी। अब इनके बीच में आपको एक दिख रहा है P Q R T, rectangle shape में है एक, इसे बोलते हैं अपन आर्मेचर। अब आर्मेचर में होता क्या है कि एक कोयल होती है, कोयल में हम सॉफ्ट आयरन कोर के ऊपर इंसुलेटेड वायर को वाउंड करते हैं, ठीक है, कोयल्स बनाते हैं, लूप्स बनाते हैं। इसके बाद में अपन और कंपोनेंट्स की, जैसे कि अपन ने चार कंपोनेंट्स की बात की थी, मैग्नेट अपना हो गया, आर्मेचर अपना हो गया। अब अपन बात करते हैं स्लिप रिंग्स की, जहाँ पे एस वन एस टू लिखा हुआ है, ये दो आपकी स्लिप रिंग्स है और दोनों स्लिप रिंग्स से दो ब्रूसेज अटैच हैं, बी वन और बी टू। अब जो स्लिप रिंग्स क्या होती हैं, किससे बनी होती हैं, और B one B two that means brushes क्या होते हैं और ये किससे बने होते हैं, इन सब के बारे में अभी अपन आगे थ्योरी में डिस्कस करेंगे। तो अभी आप यहाँ पे इसके कंस्ट्रक्शन को समझ सकते हो कि किस तरीके से होता है। जो आपका आर्मेचर है उसके जो ये चार कॉर्नर्स है जिनको अपन ने भी सिंबल दिए पी क्यू आर टी, इनको अच्छे से ध्यान रख लेना, बिकॉज आगे वर्किंग के अंदर ये सिंबल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनके बिना हम इसकी वर्किंग को समझ पाना थोड़ा मुश्किल होगा। तो जैसा कि अब अपन बात करते हैं स्लिप रिंग्स की। The slip rings S one and S two are two metal rings, दो मेटल की रिंग्स होती हैं ये, विच यहाँ पे ये विच नहीं आएगा, इसको काट देना, अपन टू विच से स्टार्ट करेंगे। तो the slip rings S one S two are the two metal rings, दो मेटल रिंग्स हो रही है, to which the end of the armature coils are connected, जहाँ पे जो आर्मेचर कोयल्स का जो एंड, जो किनारा होता है वो कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। जैसा कि अभी आपने डायग्राम्स में भी देखा था कि जो आर्मेचर के जो एंड पॉइंट थे वो आपके किससे कनेक्टेड थे, स्लिप रिंग से कनेक्टेड थे, और स्लिप रिंग आपके ब्रूसेज से कनेक्टेड थी, और ब्रूसेज आपका जहाँ पे आउटपुट आपको लेना है करंट का उससे कनेक्टेड थे, ठीक है। These rings are fixed to shaft, ये दोनों जो रिंग है ये किस पे फिक्स्ड होती हैं, शाफ्ट पे। शाफ्ट दैट मीन्स एक्सटर्नल एक, सॉरी इंटरनल एक रोड होती है जिसके ऊपर आपकी क्या कर रही है, आर्मेचर भी रोटेट कर रहा है और जिसी के ऊपर क्या कर रहा है, स्लिप रिंग्स भी रोटेट कर रही हैं। Which rotates the armature coil, जो क्या कराता है आपकी आर्मेचर कोयल को रोटेट कराता है। दैट मीन्स शाफ्ट एक इंटरनल रोड होती है।
जो कि आर्मेचर कोयल और स्लिप रिंग्स दोनों को रोटेट कराती है। The slip rings also rotate along with the armature, और स्लिप रिंग आर्मेचर के साथ में रोटेट करती हैं। These are sorry there are two flexible metal, दो फ्लेक्सिबल मेटल पार्ट्स और भी होते हैं या फिर कार्बन के बने होते हैं वो, जिनको हम ब्रूसेस बोलते हैं, बी वन और B two, which are fixed and constantly touch the revolving slip ring. जो क्या करते हैं कि हमेशा फिक्स होते हैं। जो आपकी स्लिप रिंग, स्लिप रिंग्स होती है वो तो क्या करती है, रोटेट करती है, बट जो ब्रूसेस होते हैं वो फिक्स होते हैं और वो हमेशा कॉन्स्टेंटली टच द रिवॉल्विंग, जो स्लिप रिंग जो रोटेट कर रही है उसकी रोटेट करते हुए भी वो उसको टच करके रखते हैं। With the help of these brushes, in brushes का काम क्या होता है, with the help of these brushes current is passed out of the external circuit from the armature. That means armature से जो करंट आपको बाहर लाना है वो हम ब्रूसेज की सहायता से लाएँगे। अब अपन एग्जाम्पल लेके चलते हैं कि फॉर एग्जाम्पल वहाँ पे अपने पास ब्रूसेज नहीं है, अगर अपन डायरेक्ट वायर कनेक्ट करते हैं तो क्या होगा, जैसे आपकी स्लिप रिंग्स रोटेट होंगी तो वायर वहाँ पे आपका उलझ जाएगा, कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। इस वजह से वहाँ पे ब्रूसेज लगाए जाते हैं ताकि कोई भी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट कॉम्प्लेक्स ना हो और आपको लगातार जो करंट जो मिल रहा है उसका आउटपुट आपको मिलता रहे। स्लिप रिंग्स जो होंगी वो कंटिन्यूअसली रोटेट करती रहेंगी और कॉन्स्टेंटली मतलब लगातार उनके साथ में ब्रूसेस क्या रहेंगे, कनेक्ट रहेंगे। अब ऑब्वियस सी बात है जो आर्मेचर है, कोयल है, उसके अंदर क्या होगा, करंट का प्रोडक्शन होगा, वहाँ से करंट आपके पास में आएगा स्लिप रिंग्स के पास में, और स्लिप रिंग से फिर वो ब्रूसेस के पास में, और ब्रूसेस से फिर हम उसको वायरिंग के थ्रू आउटपुट सर्किट में ले सकते हैं। दैट मीन्स इस तरीके से हमें ब्रूसेस हेल्प करते हैं करंट को बाहर लेने के लिए। अब दोबारा हमने यहाँ पे डायग्राम क्यों शो किया है, बिकॉज इसकी वर्किंग को समझने के लिए। वर्किंग हम डायग्राम के साथ साथ में समझेंगे। अब होगा क्या कि अपन सपोज करके चलते हैं कि अपन ने इस मैकेनिकल फोर्स से क्या किया, मैकेनिकल फोर्स से हमने आर्मेचर को रोटेट कराया। जब आप आर्मेचर को रोटेट कराओगे तो अपन बात करते हैं कि आर्मेचर आपका कौन से डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है, एंटी क्लॉकवाइज। अपन ने सपोज किया इसको अपन क्लॉकवाइज भी रोटेट करा सकते हैं, बट अपन यहाँ पे सपोज करके चल रहे हैं कि हमने इसको एंटी क्लॉकवाइज रोटेट किया है। जब आप इसको एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करोगे तो जो फॉर एग्जांपल जो आपका यहाँ पे पी क्यू आर टी वो पैरेलल रखा हुआ है मैग्नेटिक फील्ड के। अब क्या होगा कि जब आप एंटी क्लॉकवाइज इसको रोटेट कराओगे तो ध्यान से देखना कि फर्स्ट हाफ साइकिल में आपका पी क्यू है ना वो नीचे की तरफ जाएगा और जो आर टी है कोयल, दो कोयल आपके पास, एक पी क्यू कोयल बनी है और एक आर टी कोयल बनी है। आर टी कोयल तो ऊपर की तरफ जाएगी और पी क्यू कोयल नीचे की तरफ जाएगी। अब जैसा कि यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड है लगातार, जब ये स्टेबल रहता है तब इसमें मैग्नेटिक फील्ड सेम रहता है, बट जैसे ये जो पी क्यू है वो भी चेंज हो रहा है और आर टी भी चेंज हो रहा है, दैट मीन्स यहाँ पे मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा। और जैसे मैग्नेटिक फ्लक्स होगा आपकी पी क्यू के अंदर भी करंट उत्पन्न होगा और आर टी में भी करंट उत्पन्न होगा।
आपको एक डायरेक्शन मिलेगी करंट की, ठीक है। अब जैसे ये 90 डिग्री पे आया, 90 डिग्री पे आने के बाद में क्या होगा, एंटी क्लॉकवाइज आप इसको रोटेट करा रहे हो, 90 डिग्री के बाद में आने के बाद में ये होगा कि पीक्यू जो पहले नीचे जा रहा था, अब पीक्यू क्या आएगा, ऊपर की तरफ आएगा, ठीक है। और जो आपका आरटी था, ठीक है, वो आरटी नीचे की तरफ जाएगा। ध्यान से समझना इस चीज़ को कि फर्स्ट हाफ साइकिल में पीक्यू नीचे की तरफ जा रहा था और आरटी ऊपर की तरफ आ रहा था। जैसे ही सेकेंड आपकी हाफ साइकिल होगी 180 डिग्री के बाद में, तो भी मैंने 90 डिग्री बोल दिया था, 180 डिग्री का होगा यहाँ पे। 180 डिग्री के बाद में जैसे ही नेक्स्ट साइकिल होगी, नेक्स्ट साइकिल में क्या होगा कि आरटी नीचे की तरफ जाएगा और पीक्यू ऊपर की तरफ आएगा। अब क्या हुआ, आरटी और पीक्यू की डायरेक्शन चेंज हो गई। पहले आरटी ऊपर जा रहा था, अब नीचे आ रहा है, और पहले पीक्यू नीचे जा रहा था, अब वो ऊपर आ रहा है। तो इनमें डायरेक्शन जो थी करंट की, that means जो करंट प्रोड्यूस होगा वो चेंज हो जाएगा। अब ये किस तरीके से चेंज होता है, that means यहाँ पे करंट की डायरेक्शन चेंज हो जाएगी। जैसे करंट की that means half cycle में आपको एक डायरेक्शन में करंट मिलेगा और नेक्स्ट हाफ साइकिल में आपको एक डायरेक्शन में करंट मिलेगा। करंट आएगा कहाँ पे, सीधा स्लिप रिंग्स एस वन और एस टू पे आएगा, वहाँ से फिर वो जाएगा ब्रूसेज बी वन और बी टू पे, और फिर इन दोनों ब्रूसेज से हम उस करंट को एक्सटर्नली कलेक्ट कर लेंगे, that means major कर लेंगे। अब इसकी वर्किंग को हम पढ़ते हैं। Consider the armature that rotate in the anti clockwise direction. हमने कंसिडर किया है, हमने सपोज किया है कि आपका जो आर्मेचर है वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है। As it rotates the magnetic flux linked with the changes and the current is induced in the coil. जैसे वो रोटेट करेगा तो आर्मेचर में क्या होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा तो वहाँ पे इंड्यूस्ड करंट उत्पन्न होगा। यही आपको Electromagnetic Induction बताता है। The direction of the current can be found by the applying Fleming's right hand rule. अब अपन बात करते हैं यहाँ पे फ्लेमिंग के राइट हैंड रूल की। That means Fleming का राइट हैंड रूल काम क्या आएगा करंट के डायरेक्शन को पता करने के लिए। अब जैसे कि फ्लेमिंग्स के राइट हैंड रूल में दो चीज़ें आपको पता होती है, तीसरी चीज़ आप निकालते हो, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन पता होती है और मोशन की डायरेक्शन पता होती है, तो तीसरी चीज़ आप करंट निकालते हो। ऐसा ही जनरेटर में, जनरेटर, जनरेटर में भी आपको मोशन की डायरेक्शन पता है, आपको पता है कि आपका जो आर्मेचर वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करेगा, और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन भी आपको पता है कि नॉर्थ से साउथ है। तो अब आपको कोयल में करंट की डायरेक्शन निकालनी है, तो आप वहाँ पे फ्लेमिंग्स का राइट हैंड रूल के लगा के निकाल सकते हो। Considering the armature rotate anti clockwise, सबसे पहले अपन बात करते हैं anti clockwise the wire P Q, तो उसमें वायर जो आपका पी क्यू, that means जो कोयल पी क्यू है वो तो डाउनवर्ड की तरफ मूव होगी, और and the R T moves upward, और आर टी किसकी तरफ होगी, अपवर्ड की तरफ मूव होगी।
अब जैसा कि अगर अपन बात कर रहे हैं पी क्यू की यहाँ पे, तो जैसे ही आप पी क्यू पे फ्लेमिंग्स का राइट हैंड रूल लगाते हो तो पी क्यू का मोशन किस तरफ हो रहा है, डाउनवर्ड की तरफ। आप अपने राइट हैंड को यहाँ पे अरेंज कीजिए, इस तरीके से अरेंज कीजिए कि आपका जो थंब हो वो किस तरफ हो, डाउनवर्ड हो, और आपकी जो मिडल फिंगर है, दैट मीन्स मिडल फिंगर किसके डायरेक्शन को शो कर रही है, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन। और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन किधर है, नॉर्थ से साउथ है, तो दैट मीन्स मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे की direction, that means four finger की डायरेक्शन आपकी किधर होनी चाहिए, नॉर्थ से साउथ की तरफ होनी चाहिए। अगर आप इस तरीके से अपने राइट हैंड को अरेंज करते हो कि आपका थंब की डायरेक्शन तो क्या हो, नीचे की तरफ हो, और आपकी जो फोर फिंगर की डायरेक्शन है उसके नॉर्थ से साउथ हो, तब आप यहाँ पे देखोगे कि आपकी जो मिडल फिंगर है वो करंट के डायरेक्शन को इस प्रकार शो करेगी कि आपका करंट आपको पी से क्यू की तरफ मिलेगा। इस चीज़ को करके देखना, समझ में आएगा, और फिर भी नहीं समझ में आता है तो मुझसे कांटेक्ट कर लेना। तो जैसा कि अभी अपन ने यहाँ पे बात की पी क्यू की, पी क्यू डाउनवर्ड, यहाँ पे पी से क्यू की तरफ करंट उत्पन्न होगा। अब अपन बात करते हैं आर टी की। आर टी में क्या होगा कि आपका जो करंट है, जब आर टी किस तरफ हो रही है, अपवर्ड की तरफ। अब आपको राइट हैंड को इस तरीके से अरेंज करना है कि आपका थंब तो हो ऊपर की तरफ और फोर फिंगर नॉर्थ से साउथ की तरफ, तो उस वक्त आपकी मिडल फिंगर डायरेक्शन शो करेगी करंट की, और वो आपको मिलेगी आर से टी की तरफ। तो अभी जो अपन ने बात की वो अपन थ्योरेटिकली लिखते हैं, hence an induced current flow, इस वजह से एक इंड्यूस्ड करंट फ्लो होगा फ्रॉम are to T, जो आर से टी की तरफ जाएगा और पी से क्यू की तरफ जाएगा। Thus the induced current flow from, इस वजह से जो करंट आपको मिलेगा उसकी डायरेक्शन आपको मिलेगी रिंग एस टू से S one, that means current S two से जा रहा है और एस वन पे आ रहा है, ये आपको डायरेक्शन मिलेगी। This direction of current remain the same during the first half rotation of the armature. जब आर्मेचर आपका एक रोटेशन कंप्लीट, सॉरी एक हाफ रोटेशन जब कंप्लीट करेगा, 180 डिग्री तक जाएगा, जब वो अपना हाफ रोटेशन कंप्लीट करेगा तब तक आपको करंट की यही डायरेक्शन मिलेगी। जैसे ही उसका हाफ रोटेशन कंप्लीट हुआ, नेक्स्ट हाफ रोटेशन में क्या होगा कि जो पी क्यू डाउनवर्ड जा रहा था वो तो अपवर्ड जाएगा, और जो R T downward, sorry upward जा रहा था वो डाउनवर्ड जाएगा। तो during the second half rotation, second half rotation के वक्त क्या होगा, the wire P Q move upward, P Q ऊपर की तरफ जाएगा एंड आर टी डाउनवर्ड और आर टी नीचे की तरफ जाएगा। Now the current flow from Q to P. तो अब, अब यहाँ पे अगर आप फ्लेमिंग्स का राइट हैंड रूल लगा के निकालोगे तो आपको करंट के डायरेक्शन क्या मिलेगी, ऑपोजिट मिलेगी। और ऑपोजिट कैसे, क्यू से पी की तरफ और टी से आर की तरफ। पहले आपको मिल रही थी आर से टी और पी से क्यू, बट अब आपको मिलेगी क्यू से पी और टी से R in the reverse direction, जो कि आपकी रिवर्स डायरेक्शन होगी। Now the induced current flow from the ring S one To the ring S two. अब आपका जो इंड्यूस्ड करंट है वो आपको उत्पन्न मिलेगा आपको एस वन से लेके एस टू पे, that means S one से स्टार्ट होगा और एस टू पे वो खत्म होगा। इस तरीके से आपको वो मिलेगा और पहले आपको मिल रहा था एस टू से S one. Thus the induced current changes its direction after every half rotation. तो इन सब चीज़ों से आपको क्या पता चल रहा है? इन सब चीज़ों से हमें ये पता चल रहा है कि हर एक हाफ रोटेशन के बाद में इंड्यूस्ड करंट अपनी डायरेक्शन चेंज करेगा। पहले हाफ डायरेक्शन में एक डायरेक्शन होगी, दूसरे हाफ रोटेशन में एक डायरेक्शन होगी, फिर जैसे ही आपकी एक साइकिल कंप्लीट हो गई दोबारा से यही चीज़ें रिपीट होंगी, और ये चीज़ें रिपीट होंगी तो आपको डायरेक्शन कैसी मिलेगी? फॉर एग्जांपल एक बार पॉजिटिव, फिर नेगेटिव, फिर दोबारा पॉजिटिव, फिर दोबारा नेगेटिव, इस तरीके से आपको यहाँ पे करंट मिलता रहेगा। इसी वजह से यहाँ पे बोला गया है इसको AC generator, alternating current generator, that means ये अल्टरनेटिंग करंट प्रोड्यूस करता है। That means ऐसा करंट प्रोड्यूस करता है जिसकी डायरेक्शन अल्टरनेट होती है, that means change होती रहती है। इसीलिए यहाँ पे अल्टरनेटिंग करंट को अल्टरनेटिंग इसीलिए बोला जाता है because वहाँ पे उसकी डायरेक्शन चेंज होती रहती है। और ये जो आपका जनरेटर है जो अभी अपन ने पढ़ा है ये एसी को ही उत्पन्न करता है, that means जिसकी डायरेक्शन चेंज होती रहती है और किस तरीके से होती है वो आप समझ गए। The E M F values can be plotted against the position of the armature in a graph. हम एक ग्राफ में इनकी जो ई एम एफ की जो वैल्यू आपको मिल रही है उनको प्लॉट करते हैं। वो इस तरीके से होती है कि जब आपका आर्मेचर स्टेबल होता है उस वक्त आपको ई एम एफ की वैल्यू जीरो मिलेगी, तो ग्राफ में भी आपके पास जीरो है। It can be seen that ये हमको ऐसी मिली that the E M F start at zero, zero से स्टार्ट होती है, रीचेज ए पॉजिटिव मैक्सिमम और पीक, और वो पॉजिटिव के अंदर क्या जाएगी, मैक्सिमम पे जाएगी, ठीक है। That means जब आपका आर्मेचर हाफ रोटेशन करेगा उस वक्त वो मैक्सिमम तक जाएगी, और फिर वो जैसे जैसे आपका हाफ रोटेशन कंप्लीट होने पे आएगा वो दोबारा से जीरो पे आ जाएगी। जैसे जीरो पे आई उसके बाद में जब आपका रिवर्स डायरेक्शन में रोटेशन चलेगा तब वो क्या जाएगी, रिवर्स डायरेक्शन में मैक्सिमम जाएगी। That means drops to zero, zero पे आई, जीरो पे के बाद में गोज टू नेगेटिव मैक्सिमम, अब वो क्या गई, नेगेटिव में मैक्सिमम पे गई, और फिर नेगेटिव से मैक्सिमम के जाने के बाद में वो दोबारा से जीरो पे आ जाएगी, और इस तरीके से आपके एक साइकिल कंप्लीट होगी। The whole series of operation is called one cycle, और इस होल सीरीज को अपन क्या बोलेंगे, वन साइकिल बोलेंगे। This E M F is called alternating E M F. इस ई एम एफ को हम क्या बोलेंगे, अल्टरनेटिंग ई एम एफ बोलेंगे। अल्टरनेटिंग ई एम एफ इसलिए बोलेंगे because इसकी डायरेक्शन चेंज हो रही है। And the current it would produce, और जो ये करंट प्रोड्यूस करेगी is called the alternating current, और उस करंट को हम क्या बोलेंगे, अल्टरनेटिंग करंट बोलेंगे। और अल्टरनेटिंग करंट का आपको ग्राफ कैसा मिलेगा, जैसा कि आप अभी डायग्राम में देख रहे हो, पहले मैक्सिमम पॉजिटिव, फिर जीरो, फिर दोबारा negative maximum, then zero, T, two T, three T. यहाँ पे आपको क्या बता रही है, साइकिल्स के बाद बारे में बता रहे हैं। टी फर्स्ट साइकिल कंप्लीट हुई, टू टी दो साइकिल कंप्लीट हो गई, थ्री टी तीन साइकिल कंप्लीट हो गई, और small T that means time duration, जैसे जैसे टाइम के साथ में आपकी किस तरीके से आपको अल्टरनेटिंग करंट की वेव मिलती हैं। और ये आप यहाँ पे ईएमएफ के और टाइम के बीच में आपको ग्राफ इस तरीके से शो होगा। तो ये था आपका एसी जनरेटर और अल्टरनेटर, that means ऐसी डिवाइस जो कि Electromagnetic Induction के प्रिंसिपल पे वर्क करती है और फ्लेमिंग्स के राइट हैंड रूल की हम यहाँ पे सहायता लेते हैं अल्टरनेटिंग करंट के डायरेक्शन को पता करने के लिए। इसके कंपोनेंट्स की बात की जाए तो आर्मेचर, मैग्नेट, स्लिप रिंग्स और ब्रूसेस होते हैं इसमें, और फ्लेमिंग्स के राइट हैंड रूल की सहायता से हम यहाँ पे डायरेक्शन के बारे में पता करते हैं और ये वर्क करता है Electromagnetic Induction के रूल पे। और Electromagnetic Induction रूल आपको ये बताता है कि जब किसी भी कोयल के अंदर अगर अपन मैग्नेटिक फ्लक्स को चेंज करते हैं तो वहाँ पे इंड्यूस्ड करंट उत्पन्न होता है और इसी प्रिंसिपल के बेस पे हम जनरेटर के through AC current that means alternating current को उत्पन्न कर सकते हैं। तो आज की क्लास अपनी अल्टरनेटिंग करंट जनरेटर और अल्टरनेटर पे समाप्त होती है। Thank you.